हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि इंफिनिक स्मार्ट एट ब्लस फोन में आप लोग डेवलपर मोट को कैसे बंद कर सकते हो अगर आपके पास एक infinix smart 8 plus phone है और इस phone में जो आपको developer mode को disable कर देना है अगर आपने जो developer mode को enable किया था गैस और वहाँ पर से अपने कुछ settings को change भी किया था आपको जो है वहाँ पर से बहुत सारे settings मिलेंगे गैस और आपको जो उन settings के बारे में पता भी नहीं होगा तो अगर आप लोगों ने वहाँ पर से कुछ settings को enable disable किया था तो आपको जो यहाँ पर आपने app में कुछ गरबरी देखने को मिल रहा है phone hitting वगरा हो रहे तो कैसे आप लोग जो आपने developer mode को disable कर सकते हो और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे तो चलिएगा इस वीडियो को start करते है डेवलेपर mode को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद यापर से नीचे scroll down करेंगे तो last में एक option मिलेगे गए system का तो इस system के option पर आपको click कर देना है click करने के बाद यापर से नीचे scroll down करना है last में एक option मिलेगा developer mode का तो इस developer options के option पर आपको click कर देना है क्लिक करती यहापर जो पहला वाला option होगा गाईस वही होगा developer mode का switch मतलब enable और disable करने वाला switch यह उस developer option लिखा हुआ होगा गाईस तो अगर आपको developer mode को बंद करते ना है तो इस switch को simply आपको बंद करते ना होगा बंद करते आपको developer mode बंद हो जाएगा और यहापर से जो भी settings आप लोगोंने share खानी किया था गाईस वो भी यहापर से default हो जाएगे तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने infinix smart 8 plus phone में आप लोग developer mode को बंद कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसाना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई